हां जी राम राम जी क्या हाल चाल आपके उमीद करता हूं आप और आपका परिवार ठीक ठाग होगा दोस्तों CET के फोर्म बरे जा रहे हैं और लास्ट एट आने वाड़ी है यदि डेट एक्स्टेंड नहीं होती है तो कल फोर्म बरने की लास्ट एट रहेगी और मुझे पूरी उमीद है आपने भर लिया हूँ इदि नहीं बरा है तो आपके लिए जरूरी सुचना है और यदि भर लिया है तो भिया है जरूरी सुचना है बहुत सारे स्वाल आ रहे हैं कि family ID में हमारी income पहले इतनी थी, आज इतनी हो गई है, form बरा तब इतनी थी क्या हमारा क्या रहेगा, हमें number claim करने चीए या नहीं करने चीए, क्या मामला है और no job का जो status है, वो 2022, जो 23, 31 मार्च उसके recording देखा जाएगा, या फिर job का status आज का देखा जाएगा, क्या मामला है, यह आप जानना चाहते हैं, तो आप इस वीडियो को last तक देखते रहें, यह knowledge tv देशी ताव यूटूब चनल को subscribe नहीं किया है, तो आप subscribe कर लिजे ताकि आपको सही समय पर सही update मिलती रहें, और इस वीडियो को like नहीं किया, तो like कर दीजेगा, आपका एक like मुझे next information आप तक पहुंचाने के लिए परेरिद करेगा, और दोस्तों यदि आप CET mains की त्यारी करना चाहते हैं, CET mains की यदि आप त्यारी करना चाहते हैं, KTDT online education app प तो ALM है, उसके लिए बैच उपलब्द है, fireman के लिए बैच उपलब्द है, और हरियाना जिक्या आपके हर एक्जाम में आ रही है, हरियाना जिक्या का बैच भी उपलब्द है, कंप्यूटर आपके हर एक्जाम में आ रहा है, तो कंप्यूटर का special बैच भी उपलब्द है आप KTDT एप पर demo देख सकते हैं तो आपका दिल करें तो आप demo देख के course जोईन कर सकते हैं यह नंबर रहने वाड़ा है यदि आपको कोई समस्या है किसी प्रकार की आप इस नंबर पर call या message कर सकते हैं अब बात आती है जी CT mains के form में income की बहुत सारे साथियों के message आ रहे हैं कि हमारी income आज इतनी है दो दिन पहले इतनी थी, छे महिने पहले इतनी थी CT mains में या CT परी की मैं बात करूँ बहुत सारे बच्चे इसके बारे में message करें CT परी की जो देखी जाएगी वो देखी जाएगी 10 जुलाई 2022 को income कि 10 जुलाई 2022 को income कितनी थी ये चीज देखिए, चेर्मेन साब ने बाद में इस चीज को बताया था कि हम 10 जुलाई के according आपकी income काउंट करेंगे लेकिन जो रूल है लिकित में जब CT परी का फोर्म बरागा था तब ये बताया था कि जिस दिन आप फोर्म बर रहे हो उससे पिछले साल की income जो पिछला आपका financial year था वो देखा जाएगा और उसके बेस पे आपको नमबर लेने है जोब के या नो जोब के ठीक है तो अभी जो लिकित में चेर्मेन साब ने एक अलग से special notice निकड़वा था उसके according 10 July 2022 डेट है उस दिन आपकी income क्या थी? CET परी के लिए इसके बाद दोस्तों CET mains में CET mains में आपकी देखी जाएगी 1 April 2022 से लेकर 31 March 2023 इसके बीच में आपकी income कितनी है वो चीच से करी जाएगी अब हो सकता है आपकी income बढ़ गई हो या कम हो गई हो तो यहाँ पर यदि आप इसका कोई proof दे सकते हैं इस time के दोरान यदि आप कोई proof दे सकते हैं आपकी income का तो आप number लेने के हकदार है आप कोई भी proof त्यार कर लीजिए उसके बेस पे आप CET means में action ले लीजिए कि आप valid हो या नहीं हो ठीक है आप बढ़ गई है पहले क्या थी अब क्या है उस चीज़ का चकर छोड़ दीजिए इस period के दोरान आपकी income क्या रहेगी उसका आपके पास कोई proof है यदि बदल गई है और आपने proof दे दिया कि देखो मेरी 31 मार्ज को या 20 मार्ज को 15 मार्ज 2030 को इतनी income थी तो वो आपका point valid समझा दाएगा आप उस point पे लड़ाई लड़ सकते हो no job की condition आपकी कब देखी जाएगी परिवार में no job की condition जो last state of form बरने की उसके according देखी जाएगी कि आपके गर में job है या नहीं ठीक है तो यह मामला था बहुत सारे बच्चे मैसेज कर रहे थे और यदि किसी का आप गड़बड हो गए आपको आपको आज मिल रही है तो आप क्या कर सकते हो जब edit का मुक्का आएगा उस time पर आप ध्यान रखना हो सकता है उस time पर यह जो बड़ा option भी change करने का option आपको दे दिया जाए ठीक है जब भी edit का मुक्का आएगा यदि आएगा तो आपको knowledge tv देशीता उपर वीडियो के माज़म से बता दिया जाएगा ठीक है तो यह मामला था आप सभी के लिए आज की इस वीडियो में इतना ही दन्यवाद भगवान करे आप सभी का समय सुब रहे